क्या सच में सिर्फ सौ मुर्गी पालकर छः से सात हज़ार तक का कमाई किया जा सकता है? हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पप्पू और आप देख रहे हैं सोनाली मुर्गी पालन। मुझे उम्मीद है कि आप सभी स्वस्थ एंड हेल्दी होंगे। आज का टॉपिक है कि क्या सौ मुर्गी पालकर छः से सात हज़ार तक का कमाई किया जा सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सौ मुर्गी पालने के लिए सबसे पहले आपको डेढ़ सौ स्क्वायर फीट का जगह चाहिए, जो कि आप कोई छोटा सा रूम भी अगर है तो उसमें आप सौ मुर्गी आराम से पाल सकते हैं। दोस्तों, चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन का भी घंटी ऑन कर दें, जिससे मेरे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। उसके बाद आपको ज़रूरत पड़ेगा दो ड्रिंकर और दो फीडर का, जिसमें आप मुर्गियों को दाना और पानी देंगे। ब्रूडिंग के लिए आपको चार बल्ब चाहिए, पीला बल्ब जो कि सौ वाट का आता है। इतना सब कुछ करने के बाद आप चूज़ा खरीदें। कोई भी लोकल डीलर से आप चूज़ा खरीद सकते हैं, लेकिन अच्छी क्वालिटी का ही चूज़ा खरीदें, जैसे कि वेंकीज, फोनिक्स, एसआर, ये सब कंपनी थोड़े अच्छे क्वालिटी में chicks आता है, तो आप ये इनमें से कोई भी कंपनी का chicks खरीद सकते हैं। अच्छी क्वालिटी का chicks रहने से आपका बॉडी वेट थोड़ा अच्छा गेन करेगा और आपके chicks में ज़्यादा मोर्टेलिटी भी नहीं आएगा। तो आप प्रयास करें कि अच्छी क्वालिटी का ही chicks लें। दोस्तों, चूज़ा अभी के टाइम पे चालीस रुपये प्राइस चल रहा है हमारे यहाँ, क्योंकि chicks का रेट अभी बहुत ज़्यादा हाई चल रहा है और गर्मियों के मौसम में तैयार मुर्गा का भी रेट अच्छा रहता है, इसीलिए chicks का रेट थोड़ा गर्मियों में ज़्यादा रहता है। चालीस रुपये पर chicks के हिसाब से सौ chicks का मेरा चार हज़ार रुपया हो जाता है। उसके बाद आपको ज़रूरत पड़ेगा दाना का, तो सौ मुर्गी तीन के जी दाना खा के दो के जी बॉडी वेट आ जाएंगे, तो आपको टोटल छः बैग दाना लगेगा, जो कि अभी के टाइम में फीड का रेट तो बहुत ही ज़्यादा हाई है। मैं अभी चौबीस सौ रुपये पर बैग के हिसाब से जोड़ रहा हूँ, जो कि एक प्रीमियम क्वालिटी का दाना है। इसमें तीन के जी खा के आराम से दो के जी आपका मुर्गा आ जाएगा। चौबीस सौ रुपया पर बैग के हिसाब से छः बैग का मेरा चौदह हज़ार चार सौ रुपया हो जाता है। उसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगा मेडिसिन का। मेडिसिन मैं पाँच सौ रुपया ले रहा हूँ। एक मुर्गे के पीछे पाँच रुपया मैंने पकड़ के चला है, पाँच रुपया काफ़ी होता है एक मुर्गा के लिए। इन सब का अगर टोटल खर्चा देखा जाए तो chicks का हो गया चार हज़ार, दाना का हो गया चौदह हज़ार चार सौ और मेडिसिन का हो गया पाँच सौ। अगर हम इन तीनों को टोटल करते हैं तो हमारा लागत आता है अठारह हज़ार नौ सौ रुपया। इतना सब कुछ करने के बाद आपका पैंतीस से चालीस दिन में मुर्गा दो के जी बॉडी वेट आ जाएगा। चलिए मैं मान के चलता हूँ कि तीन परसेंट आपका मोर्टेलिटी हो गया, छः मुर्गे आपके मर गए, तो टोटल आपके पास नाइन्टी सिक्स मुर्गे बचेंगे, क्योंकि आपको सौ chicks जब खरीदेंगे तो दो chicks आपको एक्स्ट्रा मिलेगा। दोस्तों छियानवे पीस बर्ड्स अगर आपके टोटल बचेंगे तो उनका बॉडी वेट अगर दो केजी आया तो टोटल माल आपका एक सौ बयानवे के जी हो जाएगा। और उसको अगर आप मार्केट में सेल करते हैं तो अभी रेट बहुत ही बढ़िया है। अभी हमारे यहाँ एक सौ चालीस रुपये पर केजी के हिसाब से चल रहा है। टोटल माल को आप अगर सेल करते हैं तो आपका छब्बीस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपया हो जाता है सेल का।
दोस्तों, अगर हम सेल में से अपना लागत निकाल देते हैं तो भी हमें सात हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये का profit होगा। फ्रेंड्स, अगर आपके यहाँ कुछ रेट कम है, मान लेते हैं कि चलिए आप एक सौ तीस रुपये के जी सेल कर रहे हैं पूरा माल को, तो भी आपका चौबीस हज़ार नौ सौ साठ रुपये का माल सेल होगा। अगर उसमें से आप लागत को निकाल देते हैं अठारह हज़ार नौ सौ रुपया, फिर भी आपका छः हज़ार साठ रुपया बच रहा है। तो सौ मुर्गी पालकर छः से आठ हज़ार रुपया कमाना बहुत ही आसान है। फ्रेंड्स, स्टार्टिंग में आप सौ या दो सौ ब्रॉयलर मुर्गे से ही स्टार्ट करें, क्योंकि आप ज़्यादा में स्टार्ट करेंगे तो आपको बीच में कोई भी प्रॉब्लम हुआ तो आपको लॉस हो सकता है। इसलिए कोशिश करें कि कम से कम में ही स्टार्ट करें। सौ या दो सौ मुर्गी पालकर ही पहले अपना अनुभव लें, सीखें, उसके बाद आप जितना मर्जी उतना बढ़ा सकते हैं, एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को LIKE करें, अपने दोस्तों के साथ SHARE करें और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें। नोटिफिकेशन का भी घंटी ऑन कर दें, जिससे मेरे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। जय हिंद, वंदे मातरम।